Football is played by Mohan. इस तरह से कह सकते हैं I read a book, a book is read, book is read by me, है ना। जैसे you eat a mango, a mango is eaten by you, है ना। अ, जैसे कि हो गया Radha sings a song, a song is sung by Radha, है ना। हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम इस वीडियो में सीखेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के active voice को पैसिव फॉर्म में कैसे बदला जाता है, उसके बारे में आज हम सीखेंगे। voice में वर्ब का कोई सा भी रूप हो, उसको जब जैसे ही passive voice में बदलेंगे तो वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज कर देंगे, ठीक है। तो हम कुछ एग्जाम्पल के साथ आपको बताते चलेंगे कि किस तरह से हम एक्टिव को पैसिव में बदलेंगे और फिर पैसिव को एक्टिव में कैसे बदलेंगे, ठीक है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का active voice में हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। ये हो गया आपका active voice एंड उसको चेंज करेंगे किसमें, पैसिव फॉर्म में, यानी कि passive voice में। लेकिन इसमें सबसे पहली बात आता है आपको सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की। अगर आप सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के खेल को समझ गए तो आप आधा जो है voice समझ गए। मतलब अगर आपने सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का खेल समझ लिया तो आपको जो है आधा voice ऑलरेडी कमांड हो गया, और आधा जो कमांड होगा वो आपको मतलब कि वो आपको जो है फॉर्मूला यूज करके आप कर सकते हैं, ठीक। जो active voice का ऑब्जेक्ट होता है ना, जो active voice का ऑब्जेक्ट होता है उसको passive voice का सब्जेक्ट बना दिया जाता है, और जब active voice का सब्जेक्ट होता है वो passive voice का ऑब्जेक्ट बना दिया जाता है, ठीक है। तो अब देखिए सबसे पहली बात आता है क्या कि सब्जेक्ट क्या होता है या ऑब्जेक्ट क्या होता है, है ना। तो अभी हमने लिया जैसे I read a book, okay. तो हमने यहाँ पे पांच एग्जाम्पल ले लिए हैं, क्या समझाने के लिए कि इसमें सब्जेक्ट कौन सा है और ऑब्जेक्ट कौन सा है, ओके। तो आपको जो इसमें नजर आ रहा है ना, I, you, Radha, Mohan and they, ये जो पांचों चीज समझ में आपको नजर आ रहा है इसको कहते हैं सब्जेक्ट। क्या कहते हैं? सब्जेक्ट। एंड इसी का उल्टा जो है लास्ट में देखिए, ए बुक है ना, a mango, a song, football and an apple, ये हो गया आपका ऑब्जेक्ट, ओके। ये हो गया सब्जेक्ट एंड ये हो गया ऑब्जेक्ट। अगर आप, हमने क्या कहा शुरू में ही कह दिया है ना कि अगर आपने सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के खेल को समझ लिया तो आप आधा voice ऑलरेडी कमांड कर चुके। तो देखिए हमने कहा था कि active voice का जो ऑब्जेक्ट होता है, सबसे पहली बात active voice का जो ऑब्जेक्ट होता है वो passive voice का सब्जेक्ट बनता है, ठीक है। तो active voice का जो ऑब्जेक्ट है ए बुक, नजर आ रहा है ए बुक है ना, तो ए बुक को हमने बना दिया क्या, सब्जेक्ट, किसका, passive voice का। हमने active voice के ऑब्जेक्ट को passive voice का बना दिया सब्जेक्ट, ओके। अब यूज करना है हमें एम, इज और आर, तो ए बुक के साथ आ जाएगा आपके लिए इज, है ना, ए बुक is. अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, रीड है ना, तो रीड का फर्स्ट फॉर्म भी रीड होता है, सेकंड फॉर्म भी रीड होता है एंड थर्ड फॉर्म भी रीड होता है, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो रीड का थर्ड फॉर्म रीड ही आ जाएगा। तो अब book is read by agent इसमें जोड़ता है, नहीं लगाएंगे तो भी चलेगा, लेकिन लगा देंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा, है ना। तो अब बुक is read by, अब इसका जो सब्जेक्ट है वो बना देंगे passive voice का ऑब्जेक्ट। तो आई का ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन होता है मी, यहां तक बात आपको क्लियर समझ में आई? मतलब ये था कि active voice के ऑब्जेक्ट को passive voice का सब्जेक्ट बना दिए, उसके साथ ये जो लगाना था वो तो लगा ही दिए, लेकिन जब बच रहा है हमारे पास ऑब्जेक्ट की बात तो active voice के सब्जेक्ट को passive voice का ऑब्जेक्ट बना दिए। यहां तक बात क्लियर है? अब देखिए आगे, यू ईट अ मैंगो, इसमें ऑब्जेक्ट दिख रहा है हमारे पास ए मैंगो, तो ए मैंगो को हम बना देंगे सब्जेक्ट। क्या बना दिए? सब्जेक्ट बना दिए ए मैंगो को, ठीक है। ए मैंगो, मैंगो तो एक ही है ना, इज लगेगा, ए मैंगो इज। अब यहाँ पे ईट है, यहाँ पे क्या करने के लिए बोल रहा है, वी थ्री यूज करने के लिए ना, तो ए मैंगो इज, ईट का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, eaten. A mango is eaten by, by तो लगाना है, है ना, तो a mango is eaten by किसके द्वारा, यहाँ पे यू है, तो यू का सब्जेक्टिव प्रोनाउन भी यू होता है एंड ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन भी यू होता है, तो mango is eaten by you, okay. अब देखिए जिस तरह से इसमें से ऑब्जेक्ट था उसको सब्जेक्ट बना दिए और जो सब्जेक्ट था उसको ऑब्जेक्ट बना दिए, सेम इसी में हो गया कि जो ऑब्जेक्ट है उसको सब्जेक्ट बना दिए और जो सब्जेक्ट है उसको ऑब्जेक्ट बना दिए, ठीक है। बात क्लियर समझ में आ रही? थर्ड वाला जो हमारे पास है, राधा सिंग्स अ सॉन्ग, तो इसमें ऑब्जेक्ट पहले ढूंढेंगे, है ना। ऑब्जेक्ट क्या हमारे पास आया? अ सॉन्ग, ठीक है, हमने लिखा अ सॉन्ग, सॉन्ग तो एक ही है ना भाई, है ना। अ सॉन्ग इज क्या, a song is, okay, a song is. अब यहाँ पे वर्ब का थर्ड फॉर्म लेना है, तो सिंग का थर्ड फॉर्म क्या होता है, sing sang sung, okay, third form क्या हो जाएगा, सैंग संग, है ना। A song is sung by, by तो बाप घर से लगाना ही है, है ना। A song is sung by किसके द्वारा, राधा के द्वारा, राधा लगा देंगे यहाँ पे, ओके, है ना। तो ये हो गया आपका, ये जो active voice का ऑब्जेक्ट था passive voice का बन गया सब्जेक्ट, और जो active voice का सब्जेक्ट था वो बन गया ऑब्जेक्ट, किसका, passive voice का। चौथा जो एग्जांपल हम जो लिए हैं आप लोगों के लिए समझाने के लिए, तो ये फुटबॉल है। फुटबॉल इसमें ऑब्जेक्ट दिख रहा है ना। सबसे पहले कुछ ढूंढे या ना ढूंढे, हमें ढूंढना होगा ऑब्जेक्ट को। सबसे पहले ऑब्जेक्ट ढूंढ लिए, फुटबॉल आ गया, क्या आ गया, फुटबॉल। फुटबॉल इज, है ना, प्ले, प्ले का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, played. Football is played by, by बाप घर से, है ना। फुटबॉल इज प्लेड बाय किसके द्वारा, मोहन है यहाँ पे, तो मोहन को यहाँ पे रख देंगे, ओके। तो football is played by Mohan. इस तरह से कह सकते हैं, I read a book, a book is read, book is read by me, है ना। जैसे you eat a mango, a mango is eaten by you, है ना। अ, जैसे कि हो गया Radha sings a song, a song is sung by Radha, है ना। अब लास्ट जो बच रहा है they, they eat an apple, तो एन एप्पल को हम ले लिए, है ना। एन एप्पल जिसमें ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बना देंगे, an apple, okay, an apple हो गया। एन एप्पल इज, अब यहाँ पे ईट है, ईट का third form eaten, an apple is eaten by किसके द्वारा, दे है, तो दे का ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन आ जाएगा आपके लिए देम। क्या आ जाएगा, दे का ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन आता है देम। तो ये हो गया टोटली आपके लिए एक्टिव से पैसिव प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का। और अगले वीडियो में हम जानेंगे प्रेजेंट इंपरफेक्ट टेंस का, ठीक है। और जो है धीरे धीरे आपको समझ में आता जाएगा किस तरह से हमें चेंज करना होता है, किस तरह से हम चेंज करेंगे।